Hello friends, welcome to my channel diet and fitness. मैं हूं आपकी होस्ट आकांक्षा। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि office workers के लिए सही आहार कौन सा है। तो दोस्तों, आजकल की हमारी जीवन शैली ऐसी है कि हम ज़्यादातर समय ऑफिस में बिताते हैं और फिर भागदौड़ भरी लाइफ होती है, बहुत ज़्यादा काम का स्ट्रेस होता है। ऐसे कारण की वजह से फिर खान-पान की तरफ यानी कि आहार की तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता है। अभी के लिए देखा जाए तो जैसे कुछ-कुछ लोगों का घर से काम यानी कि वर्क फ्रॉम होम चालू है, ऐसे समय पे भी ये होता है कि फिर हालांकि आप घर पे ही हो, लेकिन फिर भी इतना ज़्यादा काम दे देते हैं कि फिर खाने के तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता है। तो इसीलिए खाने का खास ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे, क्योंकि अगर आप सही मात्रा में और सही पोषण नहीं ले रहे हैं तो फिर एनर्जी यानी कि ऊर्जा जो होती है वो कम हो सकती है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन होता है, कुछ करने का मन नहीं करता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आ जाता है यानी कि तनाव आ जाता है। काफ़ी बार ये भी हो जाता है कि सर दर्द होने लगता है, फिर सही समय पे आप आपका आहार नहीं लेते हो तो काम में मन नहीं लगता। सबसे पहले हम बात करेंगे नाश्ते की यानी कि ब्रेकफास्ट की। तो नाश्ता जो है वो हमारे दिन की सबसे इम्पोर्टेंट मील जिसे हम कहते हैं, यानी कि बहुत बार क्या हो जाता है ऑफिस के लिए लेट होता है तो भागा दौड़ी में हम नाश्ता स्किप कर देते हैं, बिना नाश्ता किए निकल जाते हैं और फिर ऑफिस में जाके कुछ ना कुछ ऑर्डर कर लेते हैं। तो ऐसा अगर आप करते हो तो भी आपको सही और हेल्दी विकल्प चुनना है यहाँ पे। और ज़्यादा तौर पे अगर आप कुछ फल है यानी कि केला है या फिर एक एप्पल यानी कि सेब है, ऐसा कोई भी एक फल अपने बैग में रख सकते हो। तो नाश्ता भले ही आप नहीं करते हो घर से तो भी वो फल जो है वो आप खा सकते हो। या फिर प्रोटीन बार्स आजकल बहुत सारे आते हैं तो प्रोटीन बार्स आप ले सकते हो। ऑर्डर भी अगर आपको कुछ करना है तो भी हेल्दी ऑप्शन जो होते हैं, पोहा, उपमा, इडली, डोसा या फिर सैंडविच है, ऐसे ऑप्शंस आप ले सकते हो। घर से अगर आप नाश्ता करके जाते हो तो अच्छे-अच्छे जो ब्रेकफास्ट ऑप्शंस होते हैं हमारे, अंडा है या फिर पोहा उपमा तो है, या फिर अगर आपको पराठे पसंद है तो पराठे भी आप ले सकते हो सुबह के नाश्ते में। तो अच्छा सा एक ज़्यादा हेवी नहीं, क्योंकि ज़्यादा अगर भारी आप नाश्ता करते हो तो आपको कुछ भी करने का मूड नहीं होगा बाद में, तो इसीलिए थोड़ा सा हल्का यानी कि सही मात्रा में, लेकिन आपको भरपेट नाश्ता करके घर से जाना है। नाश्ता बनाने के लिए अगर समय नहीं है आपके पास तो दूध में आप एक तो मिल्क शेक या फिर स्मूदी है, या फिर दूध में म्यूसली होता है, व्हीट फ्लेक्स होते हैं या फिर ओट्स है, ऐसे पदार्थ इंस्टेंट सीरियल जिसे आजकल हम कहते हैं, जो अनाज आते हैं, ऐसे भी कभी-कभार आप ले सकते हो, लेकिन नाश्ता आपको स्किप नहीं करना है। अच्छा सा नाश्ता करके ही आपको ऑफिस के लिए जाना है। अब बात करेंगे चाय और कॉफ़ी की। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी दिन भर में ऑफिस के अंदर लगभग छः से आठ कप चाय या फिर कॉफ़ी हो जाती है, क्योंकि काम का स्ट्रेस इतना रहता है, भागदौड़ इतनी रहती है कि उन्हें समझ भी नहीं आता कि उत-, उनका कौन सा कप चल रहा है, चाय का या फिर कॉफ़ी का। और जितनी चाय कॉफ़ी आप पियोगे उतनी शक्कर फिर आपके पेट में जा रही है। तो अगर छः कप होता है या फिर छः से आठ कप होता है तो उतना एक एक चम्मच भी अगर आप पकड़ो तो उतनी शक्कर आपके शरीर में जा रही है। और फिर चाय कॉफ़ी जब भी आप पीते हो तो भूख भी आपकी मर जाती है। तो लंच के पहले अगर आपने कुछ पी लिया तो फिर क्योंकि उतनी शुगर जा रही है आपके शरीर में तो आपको ज़्यादा भूख नहीं लगती है और फिर पोषण जो होता है वो कम मिलता है हमारे शरीर को। तो इसीलिए चाय कॉफ़ी के ऊपर निर्बंध लाना भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है। या फिर आप ऐसे कर सकते हो, जितना कम हो सके उतने कम शक्कर वाली, कम चीनी वाली चाय या फिर कॉफ़ी आप ले सकते हो। लेकिन फिर भी चाय या फिर कॉफ़ी का भी ज़्यादा सेवन है वो हमारा जो रक्तचाप होता है उसके लिए अच्छा नहीं होता। बहुत ज़्यादा बुरे असर ये लंबे समय तक अगर आप पीते हो तो डाल सकता है। इसीलिए उसके विकल्प आप चुन सकते हो, जैसे कि ग्रीन टी, हर्बल टी, नींबू पानी, नारियल पानी या फिर जूस आप ले सकते हो बिना शक्कर का। ऐसे रिफ्रेशिंग और हेल्दी जूस अगर आप लेते हो तो वो बहुत ज़्यादा मदद करेगा, आपको तरोताज़ा भी रखेगा। जो भी आपको स्ट्रेस की वजह से जो थोड़ा सा सा थकान आती है, चिड़चिड़ापन आता है, उसे भी ये कम करेगा और जो एक्सेस शुगर जा रही है आपके शरीर में वो भी कम हो जाएगी। दोपहर को खाने से पहले अगर आपको भूख लगती है तो एक एक्स्ट्रा टिफ़िन आप घर से कैरी कर सकते हो यहाँ पे। तो एक तो आपने फल खा लिया, नहीं तो उस टिफ़िन में सूखा मेवा है या फिर मखाना है, गेहूँ के मुरमुरा है, ऐसे अलग-अलग प्रकार के जो स्नैक्स आते हैं, ड्राई स्नैक्स जो आते हैं, ऐसे आप रख सकते हो। तो जो दोपहर की छोटी भूख लगती है उस समय पे आप ये चीज़ें खा सकते हो जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। अब बात करेंगे दोपहर के खाने की, यानी कि लंच की। दोपहर का खाना जो आपका होता है वो जितना हो सके उतना ज़्यादातर आपको घर से लेके जाना है, क्योंकि फिर आपको जो अच्छा पोषण मिलता है वो कम नहीं होता है जब भी आप घर से खाना लेके जाते हो। और एक ज़रूरी बात ये होती है कि घर से अगर आप लेके जाते हो तो आप एक बैलेंस्ड मील यानी कि संतुलित आहार लेके जाते हो। जैसे कि रोटी होगी, रोटी के साथ कोई भी एक सब्जी होगी। अगर आपको चावल खाना पसंद है या फिर चावल के बिना आपको सर दर्द होता है या फिर बिल्कुल भी जमता नहीं है तो थोड़े से चावल आप लेके जा सकते हो और दाल भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो ऐसे एक बैलेंस्ड मील आप लेके जा सकते हो आपके टिफ़िन में। रोटी सब्जी बहुत ज़रूरी है क्योंकि सब्जी से सारे विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर मिलेंगे।
और एक कोई भी प्रोटीन ऑप्शन यहाँ पे होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे कि स्प्राउट्स यानी कि अंकुरित अनाज आप लेके जा सकते हो, या फिर अगर हो सके तो अंडा है, चिकन है, मछली है, या फिर सोया के पदार्थ है, पनीर है, ऐसा कोई भी एक प्रोटीन ऑप्शन आपको आपके टिफ़िन में ज़रूर रखना है। दाल में भी अलग-अलग प्रकार की दाल है, तुअर, मूंग, मसूर, या फिर स्प्राउट्स में काला चना है, छोले, राजमा, ऐसे अलग-अलग प्रकार की आप सब्जी या फिर दाल लेके जा सकते हो। बहुत ज़्यादा चावल खाने से कभी-कभार नींद आती है, तो इसीलिए चावल की मात्रा आपको सही रखनी है। और अगर आप कभी-कभार ऑफिस का लंच ले रहे हो तो भी स्मार्ट चॉइस करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है यहाँ पे, यानी कि ऑफिस के जो भी काउंटर होते हैं, जो भी पदार्थ वहाँ पे रखे होते हैं, उसमें से जो कम ऑयली होता है या फिर चावल ज़्यादा खाने से अच्छा है आप रोटी ज़्यादा खाओ, या फिर सलाद जो होता है, सलाद का समावेश भी आपको ज़रूर करना है आपके दोपहर के खाने में। अब बात करेंगे शाम के नाश्ते की। शाम के नाश्ते के लिए भी आप सूखे ऑप्शन जैसे होते हैं, जैसे कि चना है या फिर फाइबर या फिर ब्रांड के बिस्किट्स आते हैं, ऐसे ऑप्शंस ले सकते हो, या फिर अंडे है, योगर्ट है अलग-अलग प्रकार का, यानी कि फ्लेवर्ड दही आजकल ऑफिस का जो कैंटीन होता है वहाँ पे भी अच्छे से मिल जाता है, तो उसका समावेश आप कर सकते हो। या फिर कुछ जंक खाने से अच्छा है कि आप एक आध फ्रूट प्लेट ले लो, या फिर फ्रूट सलाद अगर मिलता है, स्मूदी या फिर मिल्क शेक अगर आपको मिलता है, तो ऐसे पदार्थों का समावेश आप कर सकते हो। सैंडविच या फिर कटलेट भी बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाता है। थोड़ी जब ज़्यादा भूख लगती है तो तब खाने के लिए एग सैंडविच, अंडे का सैंडविच है या फिर अंडे का कोई भी पदार्थ है, ऐसे पदार्थ अगर आप खाते हो तो आपकी शाम की जो भूख होती है वो भी मिट जाती है और अच्छे से आपको पोषण भी मिलता है। एक और ज़रूरी बात यह है कि फ्रूट जो होते हैं, फल जो होते हैं, वो आपको बहुत ही अच्छी मात्रा में फाइबर और विटामिन्स देते हैं बहुत सारे, तो हमारी त्वचा के लिए अच्छे हैं, हमारे पाचन के लिए अच्छे हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं इसके। तो कुछ ना कुछ ऑयली या फिर चिप्स या फिर कुछ समोसा, कचौड़ी ऐसे कभी-कभार आप ज़रूर खा सकते हो, लेकिन रोज़ ये नहीं खाना चाहिए। रोज़ के आपके खाने के लिए, शाम के स्नैक्स के लिए जितना हो सके उतना हेल्दी ऑप्शन आपको चुनना है। अगली ज़रूरी बात यह है कि आपका पानी का इंटेक, यानी कि आपका वाटर इंटेक। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि ऑफिस में पानी पीना भूल जाते हैं, मतलब काम इतना ज़्यादा होता है कि पानी पीना ही भूल जाते हैं। तो ऐसे समय पे आपको क्या करना है, आपका जो भी डेस्क होता है, डेस्क के ऊपर आपकी रोज़ की पानी की बोतल वहाँ पे रख देनी है, ताकि अगर सामने बोतल होती है तो उतना पानी पिया जाता है।
आजकल वो मार्किंग वाले बॉटल भी आते हैं कि कितने बजे आपको कितना पानी का लेवल ख़त्म करना है, वैसे बॉटल्स आते हैं, कितना लीटर आप पानी पीते हो, ये भी उसमें काउंट होता है। तो ऐसे बॉटल्स भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आपको प्लेन वाटर ज़्यादा जाता नहीं है, पानी ज़्यादा जाता नहीं है, तो डिटॉक्स वाटर आप बना सकते हो, यानी कि रोज़ की पानी की बोतल में नींबू है या फिर पुदीने के एक दो पत्ते हैं, खीरा है, ऐसी भी आप एक बॉटल रख सकते हो। उसी में आप चिया सीड्स या फिर सब्जा के बीज डाल सकते हो। तो ऐसा डिटॉक्स वाटर अगर आप पीते हो तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है शरीर के लिए। और सबसे ज़रूरी बात यहाँ पे अब मैं करना चाहूँगी जो कि है सिगरेट ब्रेक, यानी कि आपका स्मोकिंग ब्रेक। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो दिन में लगभग तीन से पाँच सिगरेट या फिर उससे भी ज़्यादा सिगरेट पी लेते हैं। जितना ज़्यादा स्ट्रेस आता है, जितना ज़्यादा तनाव आता है, उतना ज़्यादा उन्हें सिगरेट की ज़रूरत होती है। तो ये भी आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। कितना भी ज़्यादा आपको स्ट्रेस हो, लेकिन आपको तरीके ढूंढने हैं कि उस स्ट्रेस को आप मैनेज कैसे कर पाओगे। तो कुछ ना कुछ एंटरटेनमेंट ब्रेक भी आप ज़रूर ले सकते हो कि काम से छोड़ के कुछ एक आध जोक देख लिया या फिर जो भी आपका सोशल मीडिया होता है वो आप देख सकते हो। लेकिन सिगरेट से डिस्ट्रैक्ट होना, दुर्लक्ष्य उसके तरफ करना, ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि आप सिगरेट पीते ही हो लेकिन आपके साथ साथ पैसिव स्मोकिंग जो होता है, यानी कि आपके आजू बाजू के लोग हैं उनके अंदर भी वो सिगरेट का धुआं जाता है, तो उनकी सेहत भी आप खतरे में डाल रहे हो। आपके खुद के लिए भी ये हानिकारक है। तो इसीलिए जितना हो सके उतना सिगरेट को छोड़ने की आदत आपको करानी है, नहीं तो एटलीस्ट आप सिगरेट जो भी मात्रा है आपकी उसे कम करने के लिए ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो ये था हमारा आज का वीडियो दोस्तों। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, अपने दोस्तों के साथ, अपने ऑफिस के दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।